नमस्कार दोस्तों, Khortha class में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे khortha nibandh किताब का अगला निबंध, जिसका नाम है बइजका बगरा काम कम, मतलब बातें अधिक काम कम, ज़्यादा बोलिए, ज़्यादा बोली काम कम। कई दिन आगू, कुछ दिन पहले अखबारें पढ़ल हलो, पेपर में पढ़े थे, अखबार में पढ़े थे, शायद तहनियो पढ़ल होबे, कि शायद आप लोग भी पढ़े होंगे, और नहीं तो सुनले तो जरूरे होबे, और नहीं तो सुने जरूर होंगे, पढ़े नहीं होंगे तो सुने जरूर होंगे। पाडरी कप्पम के एगो बीड़ी मजदूर श्री एस ए जयरामन एक लगायत 165 घंटा तक बचकते रह गेलक। आप लोग ये सुने होंगे, पढ़े होंगे या सुने श्योर होंगे कि पाडरी कप्पम का एक मजदूर है, बीड़ी मजदूर, श्री एस ए जयरामन नाम है, एक लगातार वो 165 घंटा तक बोलते रह गया था, कंटिन्यू 165 घंटा। समझिए 165 घंटा मैंने 7 दिन 7 रात, लगातार 7 दिन 7 रात तक बोलते रह जाना। आप बोल पाइएगा? और ई 7 रात 7 दिन तक जयरामन भाई साइंस, राजनीति, अर्थशास्त्र, सिनेमा आरो आरो अनठहरी विषय गुलाक गुलाई बचकलै। मतलब इस 165 घंटा में 165 आवर्स, 7 डेज 7 नाइट्स कंटिन्यू में ये साइंस का, राजनीति का, अर्थशास्त्र का, सिनेमा का और भी बहुत सारे विषय में बात बोले, वो के बारे में बोले। मैंने दुनिया एक कोनो विषय बाँचल नहीं, दुनिया का कोई भी विषय है वो बचा नहीं, सारा बात बोल दिया। तकरो में जयरामन भाई एगो टटका मजदूर, कोनो बड़ो लोग नहीं, फिर भी जयरामन जो है एक मजदूर है, साधारण सा मजदूर है, कोई बड़ा आदमी नहीं है। जयरामन भाईक नाम Guinness Book of World Record record टाई टकाई गए, मतलब जयरामन भाई का नाम जो है Guinness Book of World Record में छप गया, प्रिंट हो गया, टकाई गए मतलब उसे छप गया, लिखा गया, प्रिंट हो गया। लोग के दंग दंग लग गए, आदमी सब हैरान हो गया, अचंभित हो गया। मकिन हमें तो सोचो हो एकर में कोनो दंग दंग होवे के बात न है, लेकिन हम सोच रहे हैं इसमें कोई भी आश्चर्य होने का बात नहीं है, अचंभित होने का बात नहीं है। कि ले कि बेसी बा बगरा बच बचकनाटा हमार देशक परंपरा, हमने के देशक संस्कृति अंग हकै। ऐसा आश्चर्यजनक बात नहीं है, अचंभित होने का जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि ज़्यादा बोलना, ज़्यादा बोलना हमारे देश का परंपरा है, हमारे देश की संस्कृति का एक अंग है, कॉमन बात है हमारे देश में ये। सही ले हमने के देश के लोग कोनो करत बा नहीं करत, मकिन बचकत जरूर। इसीलिए हम लोग का देश का जो आदमी है ना, वो कुछ करे चाहे नहीं करे, बोलेगा जरूर, लंबा लंबा फेंकेगा।
हमर देशक नेता बचक हथ, अभिनेता बचक हथ, धर्म गुरु बचक हथ, खिलाड़ी बचकथ, मजदूर बचकथ, मैंने बचके में के ककरो से कम नहीं। नेता, अभिनेता, धर्मगुरु, खिलाड़ी, मजदूर सब बोलता है, ठीक है, बोलने में कोई कमी नहीं है। बात तो सुपट और आया है कि कि ई बचकल बचके में तो कोनो लागे ना। बात तो सिंपल है, साधारण है कि बोलने में तो कुछ लगता नहीं है, जो मन किया बोल दो। न कीरी न कौड़ी, न हरे न फिटकुरी, और रंग दग दग। वो कहते हैं ना, हिंग लगे ना चोखा और रंग क्या कहते हैं, हिंग लगे ना फिटकरी और रंग चोखा, वो वाला कहावत इसमें है कि कुछ करना है नहीं, बोलने में क्या जाता है, बोल दो, मुंह है बोल दिए। पुरने परिया घड़ी ले ई बचके परंपरा के हमारे देश के लोग जोगाए ले ले आयल हत। पुराने ज़माने से, पहले से हमारे जो लोग हैं, हमारे देश के लोग हैं, इस परंपरा को यहाँ तक जीवित लेके आए हैं, चला के लेके आए हैं। स्वामी विवेकानंद तो एकला जीरो विषय हैं, कई कई दिन तक बच के बचकते रहला। स्वामी विवेकानंद जो हैं वो सिर्फ जीरो सब्जेक्ट पे, शून्य पर, जीरो पर कई कई दिनों तक बोलते रहे थे। नेहरू मंत्रिमंडल धरिक घरिक सुरक्षा मंत्री श्री कृष्ण मेनन एवं एहो कम बचकवा नहीं रहे थे। नेहरू मंत्रिमंडल में, पंडित नेहरू के मंत्रिमंडल में जो सुरक्षा मंत्री थे कृष्ण मेनन, वो भी कम बोलने वाले नहीं थे। मकिन एखिन सब के पटकनिया दे दिलन एगो मजदूर श्री जयरामन। लेकिन इन सबको मंत्री थे, लेकिन इनको भी पटकनिया दे दिया, मतलब हरा दिया, ठीक है, पराजित कर दिया एक मजदूर जिसका नाम था जयरामन। एक ले एक हुबगर बचकवा हथ हमने के देश है। हम लोग के देश में एक से एक हुनर वाला बोलने का, ठीक है, बोलने का हुनर वाला हमारे देश में है। आरो कते कते पटते देल जा पा रहे और कितना कितना उदाहरण दिया जा सकता है। जयरामन भाई के पहले श्रीलंका के श्री कपिल कुमार सिंधे लगायत एक सौ उनसठ घंटा तक बजे के एगो रिकॉर्ड बनवाले हल थे। जयरामन के पहले श्रीलंका के थे वो, वो जो है एक सौ उनसठ घंटा तक लगातार बोलने का रिकॉर्ड बनाए थे। जे रिकॉर्ड के जयरामन भाई तोड़ दिल थी, इस रिकॉर्ड को जयरामन भाई तोड़ दिए, ठीक है। कपिल कुमार सिंधे जो थे वो एक सौ उनसठ घंटा बोले और ये एक सौ पैंसठ घंटा बोल दिए। हम तो बुझो हो जे कपिल कुमार सिंधे के जैर मोबाइल भारते हतै आर नहीं तो की मजाल की कोनो दोसर देशक लोग हमार देशक लोग के बचके में कान काटे पड़ता। हम तो समझ रहे हैं कि कपिल कुमार सिंधे श्रीलंका के रहने वाले हैं, उनका मूल जो है ना वो भारत है, हमारे देश से ही है। नहीं तो किसी का मजाल है, किसी का मजाल है जो दूसरे, किसी दूसरे देश के आदमी को मजाल है कि बस बोलने में, बोलने में हमारे देश के आदमी का कान काट सकता है। कान काटना मतलब पराजित करना, हराना, ठीक है, संभव है क्या?
बेसी बचकना टा हमनिक रखते समायल है, अधिक बोलना जो है हम लोग के खून में समाया है। एकरा केव रोके नहीं पा रहा, इसको कोई रोक नहीं सकता है। एक बार इंदिरा गांधी कागज बेड़ाल रहन जे चारों चगुर्दे लिखोले रहत काम काम अधिक बातें कम। एक बार इंदिरा गांधी का दिमाग खराब हो गया था, जो बोल रही थी चारों तरफ लिए लिखवा लिखवा दिया था कि काम ज़्यादा बातें कम, बातें कम कीजिए काम ज़्यादा कीजिए। ये कोनो बात भेलक, ये कोई बात हुआ? सगरो घड़ी काम और काम कि हमने कोनो गरु डांगर है कि जे हाड़ रगड़ रगड़त रही, ये तो हमने संस्कृति ऊपर हमला, ये कोनो बात हुआ? हर समय सगरो घड़ी मतलब हर समय, ठीक है, सगरो घड़ी मतलब हर समय काम और काम। ये कोई हम कोई जानवर हैं, ठीक है, गरु मतलब बैल होता है, डांगर जानवर होता है। हम लोग कोई जानवर हैं कि हर समय हाड़ रगड़ते रहे मतलब मेहनत करते रहे। ये तो हम लोग के संस्कृति के ऊपर हमला है कि बोलने से रोका जा रहा है, हम लोग रुकने वाले नहीं हैं। ये तो आया संस्कृति सांसद और सांस्कृतिक संकट तो सबले हमने बड़ा सांसद है। ये तो संस्कृति का संकट है, संसद है, ठीक है, सांसद मतलब ये द नहीं तो सांसद है ना। संस्कृति का मुश्किल है, संकट है, और संस्कृति का संकट जो है हम लोग का सबसे बड़ा संकट है। की ले कि हमने तो संस्कृति ले ही, यदि संस्कृति नहीं रहतक तो हमने की लखे बचबे, क्योंकि संस्कृति का संकट जो है सबसे बड़ा संकट है, क्योंकि हम लोग तो संस्कृति से ही हैं, ले है संस्कृति ले ही, मतलब संस्कृत से ही, संस्कृति से ही हम लोग हैं। यदि संस्कृति नहीं बचेगा तो हम लोग किस तरह बचेंगे। तकर मजा देखो, इंदिरा गांधी के ऐसा पटकनिया दह दला जे चेते जे जेते चघलन। इसका मजा देखिए, इंदिरा गांधी को ऐसा पटकनिया दे दिए कि वो हार गई, चुनाव हार गई थी ना वो। आरो करभे संस्कृति के ऊपर हमला और संस्कृत हमला कीजिएगा, बात तो सुपट लगे। ई महरंग बेसाय कोनो जिनिस तो फ्री नहीं मिले, मतलब इस अभी जो है कोई भी चीज़ फ्री में नहीं मिलता है, मुफ्त में नहीं मिलता है। एगो बचकनिया तो फ्री पावाए, एगो बोलने वाला ही तो फ्री मिलता है, बोलना ही तो फ्री है। तकरो तकरो एकर में तो रोक टोक, इसमें भी रोक टोक, हटाए तो बेजाय, ये तो गलत बात है। भसक से हम बजक बजक पार कर ली, जो मतलब बोल के पार कर दिए, ठीक है, बोल के पार कर दिए। की भेलक यदि राजीव गांधी कह दिला गोरखालैंड कर मांग टा बेजाय नहीं, क्या हुआ कि अगर राजीव गांधी बोल दिए थे कि गोरखालैंड का मांग जो है वो बेजाय नहीं है, बेकार नहीं है। ऐसा आरो एक बेर ऑपरेशन ब्लू स्टार के पहलो राजीव गांधी पंजाब जाके बचकल रहते कि भिंडरा वाला आतंकवादी ना, ये तो बड़का संत है। भिंडरा वाला कौन है? भिंडरा वाला कोई होंगे, बोले वो आतंकवादी नहीं है, कोई संत है, पंजाब में जाके बोले थे। कि हते यदि गोरखालैंड एगो आर भिंडरा वाला बनतक आर की क्या होता, गोरखालैंड बनता और भिंडरा वाला बनता। इतने नहीं, हमनी देशे एगो बेसी बच के मौसमो आवो है, पोइत पाँच बछरे। <laughs> इतना ही नहीं, हमारे देश में बोलने का एक मौसम भी आता है, बोलने का एक मौसम भी आता है हर पाँच साल में। समझ गए आप लोग क्या बात कर रहे हैं? पैत बच, पाँच बछड़े हर पाँच साल में। वो मौसम में जे जितना बच के पारे उतना बड़का और बेस। इस मौसम में जो जितना बोल सकता है उतना बड़ा और अच्छा। कौन सा ये मौसम? चुनाव का, इलेक्शन है ना, उसमें बोलने का कोई सीमा नहीं होता है, जो मन में आए बोल दो। जितना बगरा बच के पारे ततने तक ततने नाम, जो जितना बोल सकता है उसका उतना नाम। झूठ लांद फन जत जते बच के पारा, जते वादा करे पारा ततना वोट। झूठ लांद फन जितना बोल सकते हैं उतना ही आ, उतना बोल सकते हैं, जितना वादा कर जितना वादा कर सकते हैं उतना ही वोट मिलेगा। इस बार इलेक्शन जो यूपी चुनाव हुआ उसमें दो तीन बातें बहुत फेमस हो गई थी ना। आ, नहीं छोड़िए, मैं नहीं बोलूँगा, तो कोई इशू बन जाएगा। चलिए आगे। ई तर बगरा बजकी के टटका फायदा हवन से तो हेबे करन, अपन संस्कृतियों के जोगाए रखा हत। इस तरह से ज़्यादा बोलना फायदेमंद तो है, ज़्यादा बोलने का फ़ायदा तो है, ठीक है, और साथ में अपना संस्कृति भी बचा हुआ रहता है। हमर तो बचकना ई है कि एशिया खेल रकम बगरा खेल गुलाक मध्य बेसी बचके टावे रखल रखल जाए। मतलब मेरा ये कहना है, बचकना है, मेरा ये कहना है कि एशियाई खेल जो होता है ना, एशियाई खेल में, एशियाड खेल, एशियाई खेल, उसमें जो एशियाई खेल के जैसा बड़ा बड़ा खेल जो होता है उसके बीच में बोलने का भी एक कंपटीशन रखा जाए, बोलने का भी खेल रखा जाए। यदि ऐसा होवे पारे तो निश्चित हमारे देश खातिर एगो स्वर्ण पदक गारंटी भय जेतै। अगर ऐसा होता है ना तो निश्चय ही हमारे देश के लिए एक स्वर्ण पदक गारंटी हो जाएगा, पक्का हो जाएगा। एखन तो सभे के सभे के छुछे पीटी उषा के मुँह ताकले हत। अभी जो है सब कोई सिर्फ पीटी उषा का मुँह ताका हुआ है कि वही एक स्वर्ण पदक लेके आएगी। उस समय की बात है ये कि करतिक भला पीटी उषा एकलाए, पीटी उषा अकेले क्या करेगी। चार गो स्वर्ण पदक तो भारत के लाइन दिले, भारत को चार गो स्वर्ण पदक ला के दी, बाकी खिलाड़ी तो खाए खाए भूसा भोई भर दिला, बाकी खिलाड़ी सब खा खा के भूसा भर दिया, मतलब बेकार हो गया। एखन तो भारतक लोग कहे धन बापक बेटी पीटी उषा जब भारतक लाज राख दिले। अभी तो लोग कहता है कि धन्य था बाप का बेटी वो पीटी उषा जो भारत का लाज रख दी, है ना। पीटी उषा को उड़न परी भी कहा जाता था। ये दौड़ में स्वर्ण पदक लाई थी चार चार बार।
बेचरंगी पीटी उषा, उषा गुलेन तो सब दिन भारतक लाज ढाँपले आयल रहत, चाहे मर्द ओखिन के कतनो पड़ावथिन जरावथिन। ये कह रहा है उषा गुली मतलब क्या, बेटी सब, महिलाएं जो हैं सब दिन भारत का लाज इज्जत को बचाती आई है, चाहे पुरुष जो है कितनों उनको जलाता है या मारता है। भारत के मर्दों के दोष देना ठीक ना है, कि ले भारत के मर्द तो जनी बेटी के देवी मानत। भारत के लोगों को भी दोष देने का जरूरत नहीं है, क्योंकि भारत के लोग जो हैं लड़कियों को देवी मानते हैं। दुर्गा, काली, सरस्वती, लक्ष्मी और ना जाने कते कते देवी की पूजा करहत और पैत बच्छर करोड़ों रुपया का पंडाल बना के खर्च करहत। कितना ही देवी का पूजा करता है और हर साल करोड़ों रुपया का पंडाल बनाकर पूजा करता है, खर्चा करता है। ई कोनो फेचांग तो ना, ये कोई नौटंकी तो नहीं है। यदि एक दुगो बेटी छौआ कुइया डाड़ी झाँप दे मरत, स्टोवे पोड़ मरत, पंखा फांसी लगाए मरहत, ई में मर्द की दोष, कि इसमें कोई दोष तो नहीं है। अब क्या करेंगे, एक दो को यदि लड़की कुआं, कुआं डाड़ी क्या होता है, कुआं जानते हैं, ये कुइयाँ मतलब कुआं है जानते हैं। डाड़ी क्या होता है, डाड़ी मतलब कुआं, कुआं क्या होता है, थोड़ा गहरा होता है, डाड़ी गहरा नहीं होता है, ज़्यादा गहरा नहीं होता है, कम गहरा होता है, ठीक है। उसमें झाँप दे मतलब कूद के मर जाती है, स्टोव में जल जाती है, पंखा में फांसी लगा लेती है, इसमें मर्द का क्या दोष है, मर्द, मर्द की करता भला, इसमें मर्दों का क्या दोष है, क्या करेगा, ये तंज है। नेता अभिनेता सभे जोर जोर से बचकहत, दहेज हटाओ नारी को मानवी मानो। नेता अभिनेता सभी जोर जोर से बोलता है, सभी बोलता है कि दहेज हटाओ और नारी को मानो मानो, ये छोड़ के आर की करता भला, इतना इतना करके और क्या करेगा। सोझे बचकना तो हमनी देश के परंपरा सहले बचकत बचकहत, सीधा बोलना हमारे देश का परंपरा है, इसीलिए बोलता है। बोलने का कुछ करने का कुछ होता है ना। हाँ तो हाँ देखा, हमहू बचकते बचकते कहाँ ले कहाँ ले कहाँ पहुँच गए। देखिए हम भी बोलते बोलते कहाँ से कहाँ पहुँच गए। की करब, हमहू तो भारत के लोग, क्या करें, हम भी तो भारत के आदमी हैं। हाँ तो हम बचक हलियो कि बचक हलो कि आवरी हमनी के कोशिश करे के चाही कि एशियाड खेले बेसी बचकना कंपटीशन शामिल कर लेल जाए। हाँ तो हम ये कह रहे थे कि हम लोग को कोशिश करना चाहिए कि इस बार एशियाड खेलों में, एशियाई खेलों में ज़्यादा बोलने का कंपटीशन भी शामिल कर देना चाहिए। कि ले कि भारत के बाकी खिलाड़ी गुलेन तो भारत का नाम बूचा कर दिला, काहे कि भारत का बाकी खिलाड़ी जो सब जो है वो भारत का नाम बूचा कर दिया, मतलब नाम नाक काट दिए। की जाने पीटी उषा अबरी बैर स्वर्ण पदक लाने पा रहे कि नहीं, क्या पता कि पीटी उषा इस बार स्वर्ण पदक ला सकती है कि नहीं ला सकती है। कम से कम एक ठो स्वर्ण पदक तो गारंटी रहतक, कम से कम एक पदक, एक स्वर्ण मेडल, गोल्ड मेडल वो तो पक्का रहेगा ज़्यादा बोलने के चक्कर में। बेस तो तहनियो कोशिश करबे इतने बच के जा हो, ठीक है। तो आप लोग भी कोशिश कीजिएगा, इतना ही बोल के जाते हैं। ये था निबंध।
बातें कम काम ज़्यादा, ठीक है। बोलने के ऊपर था कि आदमी लोग, भारत के आदमी खास करके बोलने में माहिर हैं और नेता लोग जानबे करते हैं इलेक्शन में काफ़ी लंबा लंबा भाषण दे देंगे और बाद में बोलेंगे तो वो तो हम ऐसे बोल दिए थे, चुनावी वादा था बोल दिए थे। चलिए खैर, ये था निबंध, कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।